होली का समय था और मनोज के पास एक भी पैसा नहीं था। मनोज की बेटी राधा कब से जिद कर रही थी। पिताजी, इस साल हम अच्छे से होली मनाएँगे ना? आप गुलाल लाओगे ना?
हाँ बेटी, मैं गुलाल लाऊँगा, मैं वादा करता हूँ।
लेकिन मनोज को काम से निकाल दिया गया था। उसकी पत्नी शीतल गाँव में लोगों के घरों में काम करती थी और उन्हीं में से एक घर था बिरजू सेठ का। गाँव में बिरजू सेठ शिव भक्त बिरजू के नाम से मशहूर था। उसके पास बहुत पैसे थे। बिरजू सेठ बड़े धूमधाम से हर साल होली मनाता था। इस साल भी वो होली की तैयारी में लगा हुआ था।
ऐ शीतल, अच्छे से काम कर। इस साल होली की तैयारी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए।
काम कर रही हूँ सेठ, लेकिन थोड़ी पगार बढ़ा देते तो अच्छा होता। घर में खाना नहीं है, बच्ची के लिए होली में गुलाल भी तो खरीदना है।
<laughs> तू गरीब है गरीब, गुलाल खरीदने का सपना छोड़ और काम पे ध्यान दे। वैसे ही तेरे पति ने जो उधार लिया था वो उसने चुकाया नहीं अभी तक।
चुका देंगे मालिक, बस थोड़ा वक्त और दे दीजिए।
कितना वक्त चाहिए तुझे हाँ? तुझ जैसे गंदे नाली के कीड़ों को तो पीस के मार देना चाहिए।
ये बोल के बिरजू सेठ अपने शिव मंदिर में शिव जी की आराधना करने चले गए। वो हर साल होली के दिन बड़े धूमधाम से शिव जी की पूजा करते हैं। उधर शीतल रोते हुए घर गई और अपने पति को सब कुछ बताया। मालिक ने पगार बढ़ाना तो छोड़ो, पगार दिया ही नहीं। बोला, पहले का हिसाब चुकता करो। ये बोलकर वो शिवजी के मंदिर में चले गए। <laughs> ये सुनकर मनोज भी हताश हो गया।
गरीब के पेट में लात मार के शिव जी का पूजा करना चाहते हैं। हे शिव जी, क्या आप ये सब देख नहीं रहे हो? क्या यही आपका न्याय है?
मनोज और शीतल की बेटी राधा रोते हुए आई। माँ, <laughs> मुझे भूख लगी है, <laughs> खाना दो ना। <laughs> घर में कुछ भी नहीं है बेटी, कैसे तुझे खिलाऊं, कैसे खिलाऊं? <laughs> तीनों एक साथ एक दूसरे को पकड़कर रोते रहे। उधर स्वर्ग में शिवजी की आँख खुल गई। उन्होंने अपने परिवार को बुला लिया। देवी पार्वती, गणेश, कार्तिकेय, माता लक्ष्मी आ गए। पतिदेव, आपने इस वक्त हमें यहाँ क्यों बुलाया?
हे पार्वती, मुझे लगता है कि इस साल होली में हमें धरती लोक में जाना चाहिए। वहाँ पापों का विनाश करना चाहिए।
हाँ पिताश्री, आपने सही कहा, मैं भी वही सोच रहा था।
ठीक है, कल होली है। कल सुबह सुबह हम सब धरती लोक पर जाएँगे।
उधर धरती लोक में बिरजू शिवजी से प्रार्थना कर रहा था।
हे शिव जी, मुझे और पैसा दीजिए, और पैसा चाहिए मुझे। जितना ज़्यादा पैसा होगा उतना बड़ा मंदिर होगा। <laughs> और पैसा दीजिए भगवान। <laughs>
इसी तरह वह दिन निकल गया। होली का दिन आ गया। सब लोग रंगीन गुलाल लेकर होली मनाने में व्यस्त हो गए। बेचारी राधा बस देखती रही। उधर शीतल को सुबह सुबह बिरजू के घर जाना था। शीतल के साथ मनोज भी आ गया और राधा को भी वो लोग साथ ले गए। मैं आ गई हूँ मालिक, बताइए क्या काम करना है?
अभी कुछ ही देर में मेरे घर में मेहमान आ जाएँगे। उनके लिए खाना बनाना। जा, खाना बना।
मालिक, आपको कुछ कहना था।
पैसा लाया क्या?
नहीं मालिक, पैसे तो नहीं है, मैं कुछ और पैसे उधार लेने आया हूँ।
हलवा है क्या? गरीब भिखारी कहीं के शर्म लिहाज नाम की कोई चीज़ नहीं है। फिर से पैसे मांगने आ गया मुँह उठाकर।
मेरे लिए नहीं मालिक, मेरी बेटी के लिए उसे होली मनाना है।
शौक तो देखो भिखारी का। जब तक मेरे पैसे नहीं मिल जाते, मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूँगा। तेरी बेटी को बाँध कर रखूँगा।
शीतल ने रोते हुए बिरजू के पैर पकड़ लिए। मालिक मालिक, हम मर जाएँगे मालिक, ऐसा मत कीजिए, मेरी बेटी नादान है।
छोड़ मुझे, गरीब कहीं के होली के दिन मुझे छू कर गंदा कर दिया। छोड़।
ये बोलकर बिरजू ने शीतल को एक लात मारी। शीतल फिसल गई और उसका सर टकरा गया। उसके सर से खून निकलने लगा और शीतल का देहांत हो गया।
शीतल शीतल क्या हुआ तुम्हें? बात करो शीतल।
माँ माँ क्या हुआ माँ? क्या हुआ माँ? माँ। शीतल को पकड़कर दोनों रोने लगे। तभी बिरजू ने दोनों को पकड़कर कहा।
मर गई वो। अब रो के क्या फ़ायदा? अब तुम दोनों मेरे मेहमानों के लिए खाना बनाओ।
उस हालत में बिरजू उन दोनों से खाना बनवाने लगा। उसके दिल में कोई दया नहीं थी। कुछ ही देर में मेहमान आ गए। भूखे पेट मनोज और राधा मेहमानों को खाना परोसने लगे और फिर काम खत्म करके वो शीतल की डेड बॉडी लेकर घर चले गए। लेकिन उनके पास शीतल के अंतिम संस्कार के भी पैसे नहीं थे, इसीलिए वो दोनों भीख मांगने लग गए। उधर स्वर्ग में शिवजी के सामने नारद प्रकट हुए।
नारायण नारायण, हे देवादिदेव, आज आप सब धरती लोक पे जाने वाले हैं क्या? हाँ नारद, परंतु तुम यहाँ क्यों आए हो? मैं भी आप लोगों के साथ जाना चाहता हूँ महादेव। वाह, ये तो खुशखबरी है। चलो नारद, सभी मिलकर धरती लोक का हाल हकीकत देख कर आते हैं। चलिए महादेव, नारायण नारायण।
शिवजी अपने परिवार को लेकर धरती पर आ गए और सभी ने गरीब भिखारी का रूप ले लिया।
बिरजू मेरा बहुत बड़ा भक्त है, मैं उसका परीक्षा लूँगा। तुम सब मेरे पीछे पीछे आओ।
वो सब चलने लगे। उधर बिरजू होली मना रहा था। रंगीन गुलालों से उसका आँगन भर गया था। साथ में खाना पीना चल रहा था और मंदिर में शिवजी की पूजा भी चल रही थी। तभी शिवजी भिखारी के रूप में परिवार लेकर मंदिर के बाहर आए।
भगवान के नाम पे भीख दे दो मालिक, दो दिन से कुछ नहीं खाया है, पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। तो मैं क्या करूँ? मैंने मना किया था क्या खाने को? ऐसे क्यों बोल रहे हो मालिक? मैं गरीब भिखारी हूँ, मुझे कुछ दोगे तो भगवान तुम्हें वापस दे देंगे।
ए भिखारी का औलाद, जा भाग यहाँ से, मैं कुछ नहीं दे सकता, मुझे गरीबों से सख्त नफरत है, भाग यहाँ से।
शिवजी वहाँ से चले गए और उसके बाद उन्होंने मनोज और राधा को भीख मांगते हुए देखा।
चलो सब लोग, अमीर के घर पे तो हमें कुछ नहीं मिला, चलो उस गरीब के पास देखते हैं।
मनोज अपनी पत्नी की डेड बॉडी लेकर भीख मांग रहा था।
कुछ पैसे दे दो साहब, मेरी पत्नी का अंतिम संस्कार करना है।
दो ना साहब, पैसे दो ना। तभी वहाँ शिवजी भिखारी के रूप में परिवार के साथ आए और
खाने को कुछ है क्या बेटा? बहुत भूख लगी है, मेरा परिवार भूखा है।
नहीं साहब, हम खुद भूखे हैं, भीख मांग रहे हैं, पत्नी का अंतिम संस्कार करना है।
अच्छा, लेकिन कुछ तो भीख में दे दो बेटा, हम भूखे हैं बेटा, होली के दिन कौन भूखा रहता है।
ये सुनकर मनोज को दया आई। उसने कहा,
सुबह से भीख मांगकर पांच रुपए ही मिले हैं, ये ले लीजिए।
मनोज ने अपने पत्नी के अंतिम संस्कार का पैसा भिखारी के हाथ में दे दिया और तभी सब लोग असली रूप में आ गए।
मनोज, तुम्हारे पास केवल पांच रुपए थे, वो भी अपनी पत्नी के अंतिम संस्कार के पैसे, लेकिन तुमने वो भी मुझे दे दिया। मैं तुमसे प्रसन्न हूं, मैं तुम्हें सब कुछ लौटा देना चाहता हूं।
ये बोलकर शिवजी ने अपनी जादुई शक्ति का प्रयोग करके शीतल को फिर से जीवित कर दिया। उन्हें बहुत सारी धन दौलत दी ताकि उन्हें कभी किसी चीज की कोई कमी ना हो। उधर बिरजू का घर टूट गया। घर, धन दौलत सब कुछ मिट्टी में मिल गया और घर के नीचे दबकर उसका देहांत हो गया। और दूसरी ओर इस साल पहली बार राधा गुलाल से होली मनाने लगी। अपने माता पिता के चरणों में गुलाल लगाकर उसने होली मनाई और वो लोग खुशी खुशी रहने लगे। घर में शादी का माहौल है। कल रेखा, सुजाता और रेशमा तीन बहनों की शादी है। तीनों जुड़वा हैं और तीनों की तीनों काली हैं। वो आज बहुत खुश है। मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि कल हम तीनों की शादी है, वो भी एक ही घर में। ऊपर से तीनों के पास सरकारी नौकरी है। मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि हम तीनों को इतने अच्छे पति मिलेंगे। वही तो, बचपन से सभी हमें काली कलौटी बोलते थे, अब सबका मुंह बंद हो जाएगा। <laughs> उनकी माँ सुषमा कमरे में आई। उनके हाथ में तीन पीले रंग के कपड़े थे। ये लो बेटी, तुम तीनों के हल्दी के कपड़े। वाह माँ, ये तो बहुत सुंदर है, मुझसे तो इंतजार ही नहीं हो रहा है। हाँ हाँ, अभी ससुराल जाने के लिए इतनी उछल रही हो ना, दो दिन बाद मायके आने के लिए रोना पड़ेगा, देख लेना। रो लेंगे माँ, लेकिन कल शादी तो कर ले पहले। मुझे साजन के घर जाना है, मुझे साजन के घर जाना है।
बस कल अच्छे से शादी हो जाए। रेशमा ने ये कहा ही था कि तभी उनके पिता हरिहर वहाँ आए और बोले,
सुनो सुषमा, कल सुबह सुबह रमा और उसकी बेटी आ जाएँगी। उनके लिए एक कमरा खाली करके रखना।
ये सुनकर तीनों का चेहरा उतर गया। बस हो गया शादी का सत्यानाश, बुआ आ रही है। पापा आपने बुआ को क्यों बुलाया?
बेटी, वो जैसी भी है, मेरी बहन है।
साक्षात चुड़ैल है वो, ऊपर से अपनी नागिन बेटी को भी ला रही है। उसे तो देखकर ही गुस्सा आता है। सही कहा, अब बात बात पर ताना मारेंगी दोनों माँ बेटी। अब क्या कर सकते हैं बेटी, परिवार है तो बुलाना तो पड़ेगा, थोड़ा एडजस्ट कर लो। लेकिन तीनों का दिल धक धक कर रहा था। बुआ मतलब लड़ाई, बुआ मतलब फालतू के नखरे, बचपन से देखते आ रहे हैं ये लोग। तीनों के जन्म के बाद ही रमा ने कहा था, ये क्या, तीनों की तीनों काली हैं, इनकी शादी कैसे होगी? और उसके बाद तो तानों का सिलसिला चलता ही रहा। रमा की खुद की बेटी गोरी थी। इस बात से रमा को बहुत घमंड था। रमा जब जब अपनी बेटी पूर्णिमा को लेकर यहाँ आती थी, तब तब अपनी बेटी के साथ इन तीनों की तुलना करती थी। देखना, कल बुआ और पूर्णिमा कुछ न कुछ कांड करेंगे ही, हमें तैयार रहना होगा। तीनों को नींद नहीं आई। अब वो अपनी शादी से ज़्यादा बुआ को लेकर सोचने लगे। अगले दिन सूरज उगने से पहले ही बुआ और पूर्णिमा हाजिर हो गई। कहाँ हो सब लोग? अभी तक नींद नहीं खुली क्या? बुआ की आवाज़ से सभी की नींद टूट गई। लो, आ गई चुड़ैल। चलो, अब बाहर चलो। सभी बाहर आए। आओ आओ दीदी, आओ। आने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई। दिक्कत तो हुई ही है, कोई स्टेशन पर लेने ही नहीं गया।
वो रमा, तुझे तो पता है, शादी है, कितने सारे काम है, ऊपर से इतनी सुबह।
हाँ हाँ मेरे लिए कहाँ टाइम है किसी के पास। सही कहा माँ, हम तो बिन पेंदी के लोटे हैं, यहाँ हमारी कोई इज़्ज़त ही नहीं है। लो, आते ही शुरू हो गई। क्या कहा तूने रेखा? कुछ नहीं बुआ, कह रही थी इतनी दूर से आई हो, अंदर आओ, चाय वाय बना लाती हूँ। हाँ ठीक है बेटी, चल चाय पीते हैं। रमा अपनी बेटी को लेकर अंदर आई और सोफे पर बैठ गई। रेखा उन दोनों के लिए चाय बनाकर लाई। सुषमा ने बिस्किट और कुछ खाने की चीज़ें दी। हम कुत्ते हैं क्या जो बिस्किट दे रही है? हाँ? नहीं नहीं दीदी, मेरा वो मतलब नहीं था। क्या मतलब था क्या नहीं, मैं बहुत अच्छे से समझती हूँ मामी। ऐसा मत कहो। ठीक है, मैं तुम दोनों के लिए कुछ अच्छा खाना लाती हूँ। हम्म खाना खाकर तैयार हो जाना। कुछ ही देर में बाकी सब लोग भी आ जाएँगे, हल्दी की रस्म शुरू हो जाएगी। सुषमा को बहुत काम था। उसकी तीनों बेटियों की शादी थी, लेकिन फिर भी उसने रमा और पूर्णिमा के लिए पराठा बनाया। पराठा खाते खाते माँ बेटी आपस में साजिश करने लगी। माँ, ये बात मुझे हजम नहीं हो रही है। इनकी शादी सरकारी नौकरी वाले लड़कों के साथ कैसे हो रही है? तीनों इतनी काली हैं, फिर भी कैसे?
वही तो मैं भी समझने की कोशिश कर रही हूँ। क्या जादू टोना किया है इन तीनों ने उन लड़कों पर? मुझे तो आने का दिल ही नहीं था माँ, आप ही ले आई मुझे खींचकर। अरे बेटी, जरा सब्र तो कर, देख मैं क्या करती हूँ। ऐसा काम करूँगी कि हल्दी ही नहीं हो पाएगी इन तीनों की। <laughs> अच्छा तो आप अंदर ही अंदर प्लान बना रही हो। <laughs> मुझे भी बताओ माँ, क्या प्लान है? रमा ने पूर्णिमा के कान में कुछ कहा। पूर्णिमा का चेहरा खिल उठा। अरे वाह माँ, आप तो सच में चुड़ैल निकली। <laughs> और तू चुड़ैल की बेटी। <laughs> कुछ देर बाद से रिश्तेदारों का आना शुरू हो गया। सभी बिज़ी हो गए। रेखा, सुजाता और रेशमा हल्दी का लहंगा पहनकर तैयार हो गई। अरे वाह, कितनी अच्छी लग रही हो तुम तीनों। कहा मामी, इन कपड़ों में अच्छी तो मैं लगती, काली लड़कियाँ पीले कपड़ों में थोड़ी अच्छी लगती हैं। सही कहा बेटी, ऐसा लग रहा है जैसे पीले केले के छिलके के अंदर सड़े हुए काले केले। <laughs> ये सब सुनकर किसे अच्छा लगता है? फिर भी तीनों बहनों ने सुनकर भी न सुनने का नाटक किया। उसके बाद तीनों बाहर चली गई। वहाँ हल्दी की रस्म होने वाली थी, लेकिन उससे पहले ही रमा और पूर्णिमा ने हल्दी छुपा लिया। अब देखती हूँ कि हल्दी कैसे होती है। <laughs> सुषमा हल्दी ढूँढने लगी। अरे ये हल्दी कहाँ गई? यही रसोई में तो रखा था पेस्ट बनाकर।
आ, क्या हुआ सुषमा? परेशान क्यों लग रही हो?
देखो ना, थोड़ी देर पहले ही हल्दी का पेस्ट यहाँ रखकर गई थी, अब मिल नहीं रहा है।
आ, कहीं और रखी होगी।
नहीं नहीं, मुझे पक्का याद है। गिर तो नहीं गई हल्दी? नहीं बेटी, गिरेगी कैसे? और गिरती भी तो आँखों के सामने से गायब थोड़ी हो जाती। इस वक्त पर रमा ताने मारने लगी। देखा, भगवान भी नहीं चाहते कि ये शादी हो। हाँ, इसीलिए उन्होंने हल्दी गायब कर दी। वही तो, शादी मज़ाक तो नहीं है ना? काली निकम्मी लड़कियों के साथ सरकारी नौकरी वाले लड़कों की शादी कैसे हो सकती है? नहीं दीदी, ये आपने सही नहीं कहा। मेरी बेटियाँ काली हो सकती हैं लेकिन निकम्मी नहीं। घर बैठकर ऑनलाइन काम करके पैसे कमाती हैं तीनों। वैसे पैसों का क्या फ़ायदा, ऑनलाइन का काम भी कोई काम हुआ? अच्छा, तू कितना कमा लेती है पूर्णिमा? पूर्णिमा चुप हो गई। पूर्णिमा को एक भी काम नहीं आता था, उसे तो घर के काम भी नहीं आते थे। रमा और पूर्णिमा के ताने सुनते हुए सभी पूरे घर में हल्दी ढूँढने लगे। बाहर पंडित जी बैठे हुए थे। उन्होंने चिल्लाकर कहा,
क्या हुआ? इतनी देर क्यों हो रही है? हल्दी की रस्म को मज़ाक समझ रखा है क्या?
नहीं नहीं पंडित जी, बस वो हल्दी नहीं मिल रही है।
ठीक है सुषमा थोड़ी देर रुको मैं अभी हल्दी ला के देता हूँ फिर से पेस्ट कर देना।
तुम सब में अकल है कि नहीं? हल्दी की रस्म शुरू होने से पहले हल्दी गायब हो गई, ये तो भयानक अपशकुन है।
हाँ सच कहा पंडित जी ने, ये तो अब शगुन है, ये शादी नहीं हो सकती। कैसे नहीं हो सकती? क्यों, तूने सुना नहीं रेखा? हल्दी की रस्म शुरू होने से पहले हल्दी का गायब हो जाना अपशगुन है।
हाँ हाँ ये शादी होगी भी तो तुम लोग विधवा बन जाओगी। ये क्या अनाप शनाप कह रहे हो दीदी? कम से कम शुभ शुभ तो बोलो।
देखो, मुझे बुरी शक्तियों की बू आ रही है। ये घर शुद्ध नहीं है, यहाँ से बुरी शक्तियों को हटाना पड़ेगा।
मुझे ये सब अच्छा नहीं लग रहा है, मैं अंदर जा रही हूँ। सुजाता इन सब चीज़ों से परेशान हो चुकी थी। वो अंदर गई और देखा बुआ और पूर्णिमा का बैग सोफे के पास पड़ा हुआ है। सुजाता के दिमाग में कुछ आया। उसने बैग खोलकर देखा तो उसके अंदर से पेस्ट की हुई हल्दी निकली। अरे बुआ ने ये सब किया है, मुझे तो पहले से ही शक था। सुजाता वो बैग लेकर बाहर आई। ये देखो, ये सब कुछ बुआ और पूर्णिमा ने किया है। हल्दी ना हो पाए इसीलिए इन दोनों ने हल्दी को छुपा कर रखा था।
छी रमा, छी, मैंने बहुत उम्मीद के साथ तुझे बुलाया था। मेरी बेटियाँ तो नहीं चाहती थी कि तू आए। अब लगता है तुझे ना बुलाता तो ही अच्छा होता।
हाँ तो वो बुरी शक्तियों की बू इन दोनों में से ही आ रही थी। इन दोनों को बाहर निकालो, नहीं तो इस घर में कभी शांति नहीं आएगी।
हाँ बहुत हो गया। सुबह से अनाप शनाप बके जा रही है ये माँ बेटी।
रमा, आज से तेरे लिए इस घर का दरवाज़ा बंद रहेगा। निकल जा मेरे घर से।
हरिहर ने अपनी बहन और उसकी बेटी को धक्का देकर घर से निकाल दिया। सबके सामने उन दोनों की बहुत बेइज्जती हुई। उन दोनों को सबक मिला। उसके बाद तीनों बहनों की हल्दी हुई और शाम को तीनों की शादी हो गई। बुरे लोगों के साय से हमेशा दूर रहना चाहिए। ये लोग किसी के नहीं होते।